Hello my dear students, मेरा नाम है सचिन और आज हम बात करेंगे ENERGY SCIENCE AND ENGINEERING का Unit-5 के बारे में, जिसका नाम है Systems and Synthesis। तो इस यूनिट में मैं आपको फुल सिलेबस कराऊंगा Unit-5 का, और AKTU में आए हुए सभी क्वेश्चंस को भी मैं कवर कराऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं, पहले टॉपिक की ओर चलते हैं। तो पहला टॉपिक हमारा वर्ल्ड एनर्जी सिनेरियो। बेसिकली इस टॉपिक में हम बात करेंगे कि हमारे अर्थ पर एनर्जी का क्या सिनेरियो है। चलिए शुरू करते हैं। The world energy scenario is characterized by a complex interplay of diverse energy sources. Basically जो वर्ल्ड एनर्जी सिनेरियो है वो कैरेक्टराइज्ड होता है different types of energy sources के ऊपर, कि वो रिन्यूएबल सोर्सेस हो सकती है या फिर नॉन रिन्यूएबल सोर्सेस भी हो सकती है। ठीक है, तो वो डिपेंड करता है जियोपॉलिटिकल फैक्टर्स पर कि कौन सी एनर्जी सोर्सेस कौन सी कंट्री में यूज़ हो रही है। ठीक है, वहाँ के टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट क्या है और वहाँ के एनवायरमेंटल कंसिडरेशन क्या है। जैसा कि आप जानते हैं कि सभी कंट्री की अगर मैं बात करूं तो सभी की पॉपुलेशन अलग-अलग है, आ, सभी जगह का वेदर अलग-अलग होता है और आ, कुछ कंट्री डेवलप्ड कंट्री है, कुछ डेवलपिंग कंट्री है और कुछ अंडर डेवलप्ड कंट्री है। तो उसी के अकॉर्डिंग उनकी टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट होती है और वो अपनी नीड के अकॉर्डिंग एनर्जी सोर्सेज का यूज़ करते हैं। ठीक है, चलिए चलते हैं आगे। तो अगर मैं पहले फैक्टर के बारे में बात करूं तो पहले फैक्टर है एनर्जी सोर्सेस। तो एनर्जी सोर्सेस फॉसिल फ्यूल्स हो सकते हैं, न्यूक्लियर एनर्जी हो सकती है या फिर रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस भी हो सकती है। तो आ, मैं बात करूंगा पहले फॉसिल फ्यूल्स के बारे में। ठीक है, तो फॉसिल फ्यूल्स कौन-कौन से होते हैं? ऑयल होता है, नेचुरल गैस होता है और कोल होता है। तो पहले टाइप को देखते हैं। Oil remains a major energy sources. ठीक है, ये बहुत बड़ा एनर्जी सोर्सेस है। पर्टिकुलरली किसके लिए यूज़ होता है? ट्रांसपोर्टेशन के लिए। जैसे कि आपको पता है ट्रांसपोर्टेशन के लिए पेट्रोल, डीजल ये हम यूज़ करते हैं। और अगर मैं इसके मेजर प्रोड्यूसर के बारे में बात करूं तो मिडिल ईस्ट में कुछ कंट्रीज़ है, इराक, ईरान है, ठीक है, यूनाइटेड स्टेट्स है, ये भी मेजर प्रोड्यूसर है ऑयल का, और रशिया भी मेजर प्रोड्यूसर है ऑयल का। इसलिए इन कंट्रीज़ में ऑयल का यूज़ किया जाता है इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए या ट्रांसपोर्टेशन के लिए सबसे ज़्यादा पूरे वर्ल्ड में। ठीक है, बात करते हैं अगले टाइप्स के ऊपर, नेचुरल गैस। तो नेचुरल गैस के बारे में बात करते हैं। तो अगर मैं इसके लार्ज सबसे बड़े प्रोड्यूसर के बारे में बात करूं तो सबसे बड़ा प्रोड्यूसर तो इसका यूएस ही है और आ, फिर रशिया आता है और फिर जाके ईरान आता है। और इंडिया की बात करूँ अगर मैं, तो इंडिया इसमें ट्वेंटी सेकेंड नंबर पर आता है, ठीक है। और हाँ, अगर मैं कोयल की बात करूँ, वो सॉरी ऑयल की बात करूँ, तो ऑयल में इंडिया का ट्वेंटी थर्ड नंबर है पूरे वर्ल्ड में। लेकिन अगर मैं बात करूँ नेचुरल गैस के यूज़ की, तो अगर हम इसका यूज़ करते हैं तो सबसे बड़ा इसका फ़ायदा ये होता है कि इसका कार्बन एमिशन सबसे कम होता है as compare to oil and coal. अब बात करते हैं कोल के बारे में। बेसिकली जो कोल है इसका सबसे बड़ा प्रोड्यूसर चाइना है और सेकंड प्रोड्यूसर इंडिया है। पूरे वर्ल्ड का लगभग फिफ्टी परसेंट जो कोल का प्रोडक्शन होता है वो चाइना में ही होता है। लेकिन सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है कोल का यूज़ करने में कि इससे कार्बन एमिशन सबसे ज़्यादा होता है। इसलिए बहुत सारे डेवलप्ड कंट्री ऐसी है जो धीरे धीरे कोल का यूज़ करना कम कर रही है और उसकी जगह रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज का यूज़ करने लग रही है। तो ये बात हो गई आपकी ऑयल, नेचुरल गैस और कोल के वर्ल्ड सिनेरियो के ऊपर। चलिए अब आगे चलते हैं, बात करते हैं रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज की। अब बात करते हैं solar and wind energy sources के बारे में, ठीक है। सबसे पहले हमें जानना चाहिए कि ये रैपिडली ग्रोइंग सेक्टर है, वो इसलिए क्योंकि इसमें कार्बन एमिशन ना के बराबर होता है, ठीक है। और ये ऐसा एनर्जी सोर्सेस है जो आ, हमारे अर्थ पर कभी नहीं ख़त्म होने वाला अगर हम ह्यूमन एज के अकॉर्डिंग देखें तो। अगर मैं सोलर और विंड एनर्जी सोर्सेस की बात करूँ तो इसका सबसे बड़ा जो प्रोड्यूसर है वो चाइना है, फिर यूनाइटेड स्टेट्स है और फिर जर्मनी है और फिर इंडिया है। तो इंडिया चौथे नंबर पर आता है solar and wind energy sources की प्रोडक्शन के बारे में। तो आपने लास्ट यूनिट में पढ़ा होगा कि सोलर और विंड एनर्जी सोर्सेस हम क्यों यूज़ करते हैं, आ, क्योंकि एक रिन्यूएबल सोर्सेस है और इसकी जो इंस्टॉलेशन आती है, इंस्टॉलेशन कॉस्ट आती है, वही सबसे ज़्यादा हाई होती है और उसके बाद जो ऑपरेशन कॉस्ट आती है वो बहुत ना के बराबर होती है। चलिए अब आगे चलते हैं। अब बात करते हैं हाइड्रो पावर एनर्जी सोर्सेज के बारे में। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि हाइड्रो पावर पावर प्लांट कहाँ बनाए जाते हैं, जहाँ पर रिवर हो और वाटरफॉल एग्जिस्ट करते हों। तो ऐसी कंट्री जहाँ पर अबेंडेंट वाटर हो, रिवर हो या वाटरफॉल हो, वहीं पर आपको हाइड्रो पावर प्लांट देखने को सबसे ज़्यादा मिलेंगे। तो हाइड्रो पावर में ब्राज़ील नंबर वन पर आता है, कनाडा दूसरे नंबर पर आता है, यूएसए तीसरे नंबर पर आता है और अगर मैं इंडिया की बात करूँ तो इंडिया वर्ल्ड में सेवन्थ नंबर पर आता है। अब बात करते हैं अगले एनर्जी सोर्सेस के बारे में, जो है बायोमास और जियोथर्मल एनर्जी सोर्सेस। ठीक है, तो बायोमास और जियोथर्मल एनर्जी सोर्सेस के लिए हमारी सूटेबल नेचुरल कंडीशंस होनी चाहिए। उस कंट्री में मैग्मा या टेक्टोनिक प्लेट्स एग्जिस्ट कर रहे होने चाहिए। तो अगर मैं बात करूँ जियोथर्मल की, तो आइसलैंड में सबसे ज़्यादा जियोथर्मल पावर प्लांट है। और अगर मैं बायोमास की बात करूँ तो ब्राज़ील इसमें नंबर फर्स्ट पर आता है। चलिए अब आगे चलते हैं। अब बात करते हैं सेकंड फैक्टर के बारे में, जिसका नाम है जियोपॉलिटिकल फैक्टर्स। तो इसमें पहला टाइप है एनर्जी सिक्योरिटी। चलिए देखते हैं, nations strive to secure stable energy supplies. मतलब अगर मैं कोई भी कंट्री की बात करूँ तो वो हमेशा चाहेगा या कोशिश करता रहेगा कि वहाँ पर एनर्जी जो सप्लाईज हो वो एक स्टेबल कंडीशन में हो, उसकी जो नीड है वो हमेशा पूरी होती रहे, उसके बाद ही वो अदर कंट्रीज़ को एनर्जी सप्लाई करे। और एनर्जी सिक्योरिटी के लिए डोमेस्टिक प्रोडक्शन का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके लिए कंट्री चाहेगा कि वहाँ पर इन्वेस्टमेंट हमेशा लगातार होती रहे। और अगला पॉइंट है डाइवर्सिफिकेशन ऑफ एनर्जी सोर्सेस। यहाँ पर इस पॉइंट का मतलब है कि कोई भी कंट्री नहीं चाहेगा कि आ, कि वो कंट्री सिर्फ एक एनर्जी सोर्स या दो एनर्जी सोर्सेस पर डिपेंड करे, तो इसलिए उसका डाइवर्सिफिकेशन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बात करते हैं अगले फैक्टर, जिसका नाम है ट्रेड एंड डिप्लोमेसी। जब किसी कंट्री की नीड पूरी हो जाती है तो वो बाकी एनर्जी सोर्सेस को ट्रेड करना चालू कर देता है, और जिससे बनते हैं एनर्जी ट्रेड रूट्स। और ये रूट्स कौन-कौन से हो सकते हैं? ऑयल शिपिंग लेन्स हो सकती है, गैस पाइपलाइंस हो सकती है। और जिन कंट्री के बीच में ये ट्रेड होते हैं उन कंट्रीज़ में डिप्लोमेटिक रिलेशन भी अच्छे ही होते हैं। बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में। अगला पॉइंट है रेगुलेशन एंड पॉलिसी। जैसे कि हमारे नॉन रिन्यूएबल सोर्सेस जो कि फॉसिल फ्यूल्स है, ऑयल है, कोल है या फिर नेचुरल गैस है, वो धीरे धीरे ख़त्म हो रहे हैं। तो गवर्नमेंट भी चाहेगी कि रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज की तरफ जाया जाए, और जिसे बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट सब्सिडीज़ भी देती है। तो ये हो गया आपका जियोपॉलिटिकल फैक्टर्स। अगला फैक्टर है टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट। तो वर्ल्ड एनर्जी सिनेरियो डिपेंड करता है टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट पर, जिसमें पहला पॉइंट है एनर्जी स्टोरेज। तो जब हम नॉन रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज का यूज़ करके इलेक्ट्रिसिटी बनाते हैं तो हम उसे डायरेक्टली सप्लाई कर देते हैं ऑल ओवर द कंट्री, उसको हम बैटरी में स्टोर करके नहीं रखते हैं। लेकिन अगर मैं बात करूँ रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज की, तो यहाँ पर हम बैटरी का यूज़ करते हैं एनर्जी को स्टोर करने के लिए, जो कि पर्टिकुलरली सबसे ज़्यादा सोलर में और विंड एनर्जी सोर्सेस में यूज़ की जाती है। तो पहले सबसे ज़्यादा लेड एसिड बैटरी यूज़ होती थी, लेकिन टेक्नोलॉजी जैसे जैसे आगे बढ़ रही है वैसे वैसे बैटरी में भी काफ़ी सारे इनोवेशन हो रहे हैं और अब जो सबसे ज़्यादा बैटरी यूज़ हो रही है वो लिथियम आयन बैटरी है, जो कि ट्रांसपोर्टेशन के लिए सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती है। बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में। अगला पॉइंट है स्मार्ट ग्रिड्स। अगर हम ग्रिड को और ज़्यादा स्मार्ट बना दें अलग अलग कंपोनेंट का यूज़ करके, डिवाइसेस का यूज़ करके, तो उससे हमारी एफिशिएंसी और रिलायबिलिटी भी बढ़ जाती है। बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में। तो कार वर्ल्ड एनर्जी सिनेरियो एक और पॉइंट पर डिपेंड करता है जिसका नाम है कार्बन कैप्चर एंड स्टोरेज, जिसे हम सीसीएस भी कहते हैं। ये टेक्नोलॉजी हम यूज़ करते हैं जब हम फॉसिल फ्यूल से इलेक्ट्रिसिटी को बनाते हैं, तो वहाँ पर हमारा कार्बन एमिशन होता है जिसको हम इस टेक्नोलॉजी से रिड्यूस कर सकते हैं, ठीक है, जिससे हमारी एफिशिएंसी बढ़ेगी और एनवायरमेंटल इम्पैक्ट भी कम होगा। लेकिन क्योंकि ये अभी अंडर डेवलपिंग भी है तो इसलिए ये टेक्निकल चैलेंजेस फेस करती है और ये टेक्नोलॉजी थोड़ी महंगी है, ठीक है, इसलिए ये इकोनॉमिक चैलेंज भी फेस करती है। तो ये हो गया आपका वर्ल्ड एनर्जी सिनेरियो। चलते हैं अगले टॉपिक की ओर। अगला टॉपिक है एनर्जी सिनेरियो इन इंडिया। तो अभी हमने बात करी थी वर्ल्ड एनर्जी सिनेरियो की, अब हम इंडिया में एनर्जी सिनेरियो की बात करेंगे। तो इंडिया का जो एनर्जी सिनेरियो है वो डाइवर्स है, ठीक है, यहाँ पर ट्रेडिशनल और रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज दोनों यूज़ की जाती है। तो पहले हम बात बात करता हूँ फॉसिल फ्यूल्स के बारे में। तो इंडिया में अगर मैं बात करूँ कि कोल से लगभग सेवेंटी परसेंट इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, ठीक है, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर है जिसको इंडिया को रिड्यूस करना चाहिए, इंडियन गवर्नमेंट को, और रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस को प्रमोट करना चाहिए। तो इंडिया में नेचुरल गैस का भी यूज़ होता है, ऑयल ऑयल का भी यूज़ होता है। तो ऑयल का सबसे ज़्यादा यूज़ जो होता है वो होता है ट्रांसपोर्टेशन के लिए, ठीक है, बाइक, कार, ट्रक। अब बात करते हैं न्यूक्लियर पावर की। India has a growing nuclear energy sector, ठीक है, अभी न्यूक्लियर एनर्जी सेक्टर इंडिया में बढ़ रहा है, ठीक है, with several reactors in operation. बहुत सारे ऐसे रिएक्टर हैं, न्यूक्लियर पावर प्लांट है जो ऑपरेशन में है, और ऐसे काफ़ी सारे न्यूक्लियर पावर प्लांट है जो हमारे बन रहे हैं इंडिया में। इंडिया में लगभग two to three percent electricity generation nuclear power plant से ही होता है, ठीक है।
इंडिया में टोटल 22 न्यूक्लियर पावर प्लांट है, ठीक है, जिसकी कैपेसिटी 7500 मेगावाट है। ठीक है, बात करते हैं रिन्यूएबल एनर्जी के बारे में। Renewable energy sources account for approximately 24 to 25% of India's total electricity generation capacity. ठीक है, तो इंडिया की लगभग 25% electricity generation renewable energy sources से ही होता है। और रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस में कौन कौन सी एनर्जी सोर्सेस आती है? Solar energy, wind energy, hydro power, biomass और geothermal power plant. Indian government aim करती है कि 2030 तक 500 gigawatt electricity generation renewable energy sources से ही होगा, जिससे नॉन रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस का यूज़ घट जाएगा और कार्बन एमिशन भी कम हो जाएगा। बात करते हैं अगले फैक्टर के बारे में। अगला फैक्टर है energy access and efficiency. The Indian government is working to improve energy access in rural areas. तो कुछ रूरल एरियाज़ इंडिया में अभी भी ऐसे है जहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी नहीं पहुँच पाई है, तो इंडियन गवर्नमेंट इसके लिए काम कर रही है। और बहुत सारी स्कीम और पॉलिसी ऐसी है जिससे गवर्नमेंट रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज को प्रमोट करती है। ठीक है, अगर मैं बात करूँ कि उज्ज्वला योजना जो आपने सुनी होगी वो इंडियन गवर्नमेंट का ही की ही एक योजना है जिसमें वो प्रोवाइड कराती है clean cooking fuel to households. और ये कुकिंग फ्यूल फ्यूल कौन सा है? ये है एलपीजी। तो ये हो गया आपका एनर्जी सिनेरियो इन इंडिया, जो कि मैंने चार पार्ट में डिवाइड किया है: fossil fuels, nuclear power, renewable energy और एनर्जी एक्सेस एंड एफिशिएंसी। चलिए अब चलते हैं अगले टॉपिक की ओर। अगला टॉपिक है nuclear waste. Nuclear waste is also known as radioactive waste. Nuclear waste को रेडियो एक्टिव वेस्ट भी कहा जाता है। वो इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये रेडियो एक्टिव मटेरियल से ही बना होता है। जब हम न्यूक्लियर रिएक्टर में न्यूक्लियर रिएक्शन कराते हैं या फिर न्यूक्लियर वेपन प्रोडक्शन करते हैं या फिर मेडिकल ट्रीटमेंट होता है जिसमें हम न्यूक्लियर एलिमेंट यूज़ करते हैं, तो उसमें जो भी रेडियो एक्टिव मटेरियल होता है उसे यूज़ करने के बाद जो वेस्ट बचता है वो भी कुछ ना कुछ रेडियो एक्टिव प्रॉपर्टी रखता है, उसी को हम न्यूक्लियर वेस्ट कहते हैं। चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं types of nuclear waste. Nuclear waste कितने टाइप के होते हैं? तो न्यूक्लियर वेस्ट तीन टाइप के होते हैं, high level waste, intermediate level waste और लो लेवल वेस्ट। ठीक है, तो पहले बात करेंगे हाई लेवल वेस्ट।
तो देखते हैं, mostly spent nuclear fuel from reactors and waste generated from reprocessing of spent fuel. तो न्यूक्लियर पावर प्लांट में या फिर न्यूक्लियर रिएक्टर में जो हम न्यूक्लियर एलिमेंट या रेडियो एक्टिव मटेरियल यूज़ करते हैं न्यूक्लियर फिजन रिएक्शन करने के लिए, तो उसी एलिमेंट से जो वेस्ट बचता है वो सबसे ज़्यादा रेडियो एक्टिव मटेरियल होता है, तो उसी इसलिए उसे हम हाई लेवल वेस्ट कहते हैं। बात करते हैं इसके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। It is highly radioactive, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा रेडियो एक्टिव होता है क्योंकि रेडियो एक्टिव मटेरियल से ही बना होता है, ठीक है। एंड थर्मली हॉट, ये बहुत ज़्यादा हॉट होता है due to the decay of the fission product, क्योंकि ये फिजन प्रोडक्ट से ही निकला है, ठीक है। तो बात करते हैं अगले वेस्ट के बारे में जिसका नाम है इंटरमीडिएट लेवल वेस्ट, ठीक है। तो जैसे कि आप जानते हैं न्यूक्लियर रिएक्टर में न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन हो रही होती है, तो उ, उस रिएक्शन की वजह से उस न्यूक्लियर रिएक्टर के इंटरनल जो पार्ट्स होते हैं वो भी रेडियो एक्टिव बन जाते हैं, ठीक है, लेकिन वो हाई लेवल वेस्ट से कम रिएक्टिव होते हैं, ठीक है। तो ये कंपोनेंट कौन कौन से हो सकते हैं? रेजिन्स हो सकते हैं, केमिकल स्लज हो सकता है और मेटल फ्यूल क्लेडिंग हो सकती है। तो ये बात करते हैं इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। तो सबसे पहली बात कि ये हाई लेवल वेस्ट से कम रेडियो एक्टिव होते हैं और इन्हें रोकने के लिए हमें शील्डिंग की आवश्यकता होती है, जो कि हम न्यूक्लियर रिएक्टर के आउटर पार्ट में यूज़ करते हैं। बात करते हैं अगला लो लेवल वेस्ट के बारे में। It includes items like gloves, clothing और टूल्स। तो लो लेवल वेस्ट में ग्लव्स, क्लोथिंग और टूल्स इंक्लूड होते हैं, ठीक है। इन पर भी रेडियो एक्टिव मटेरियल आके चिपक जाते हैं, इसलिए ये भी न्यूक्लियर वेस्ट में आते हैं, लेकिन ये लो लेवल वेस्ट होते हैं क्योंकि इसमें रेडियो एक्टिव वेस्ट सबसे कम होता है। बात करते हैं इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। It has a low level of radioactivity, इसमें सबसे कम रेडियो एक्टिविटी होती है, लेकिन होती ज़रूर है, इसलिए हमें ज़रूरी होता है लेस स्ट्रिंजेंट हैंडलिंग। मतलब स्ट्रिंजेंट का मतलब होता है हार्ड, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी हम हैंडलिंग करें वो फ्लेक्सिबल होनी चाहिए। तो ये हो गए आपके three types of nuclear waste, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी दो तीन बार आ चुका है AKTU में, तो इसको भी एक बार ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। न्यूक्लियर वेस्ट क्या होते हैं और इसके टाइप्स क्या होते हैं। चलते हैं अब अगले टॉपिक की ओर।
तो अगला टॉपिक हमारा कोज ऑफ क्लाइमेट चेंज, मतलब क्लाइमेट चेंज के क्या क्या कारण हो सकते हैं, ये हम इस वीडियो में बात करेंगे। चलिए देखते हैं। Climate change is primarily driven by human activities. तो क्लाइमेट चेंज बेसिकली किसकी वजह से हो रहा है? वो हो रहा है ह्यूमन एक्टिविटीज़ के कारण से, ठीक है, जिसकी वजह से ग्रीन हाउस गैसों का कंसंट्रेशन एटमॉस्फेयर में बढ़ जाता है। और ये ग्रीन हाउस गैस कौन कौन सी हो सकती है? ये कार्बन डाइऑक्साइड हो सकती है, मीथेन हो सकती है, नाइट्रस ऑक्साइड हो सकती है, ओजोन हो सकती है, या क्लोरोफ्रो क्लोरोफ्लोरोकार्बन भी हो सकती है, जिसे हम सी एफ सी भी कहते हैं। तो क्लाइमेट चेंज का सबसे बड़ा कोज क्या हुआ? ग्रीन हाउस गैसों का एमिशन या प्रोडक्शन, जिससे हमारे एटमॉस्फेयर पर ख़तरनाक इफ़ेक्ट होते हैं। तो अब बात करेंगे ये गैस ये गैसें किन किन रीज़न की वजह से प्रोड्यूस होती है। तो पहला इसमें है reason burning fossil fuels, the combustion of coal, oil and natural gas. ये तीनों क्या है? ये तीनों फॉसिल फ्यूल्स है। अगर हम इनका कंबशन करते हैं तो ये एनर्जी के लिए या ट्रांसपोर्टेशन के लिए, तो ये लार्ज अमाउंट में कार्बन डाइऑक्साइड और भी बाकी ग्रीन हाउस गैसें प्रोड्यूस करती है। अगला बड़ा रीज़न है deforestation. Clearing forest for agriculture और डेवलपमेंट, ठीक है, reduces the number of trees that absorb carbon dioxide. Human क्या करते हैं, एग्रीकल्चर के लिए या फिर डेवलपमेंट के लिए फॉरेस्ट को काट देते हैं, क्लियर कर देते हैं, जिसकी वजह से नंबर ऑफ ट्रीज़ धीरे धीरे घट रहे हैं। और ट्रीज़ का काम क्या होता है? ट्रीज़ का काम होता है कार्बन डाइ कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करना, जिससे कम कार्बन डाइऑक्साइड एब्जॉर्ब हो रही है, इसलिए कार्बन डाइऑक्साइड की क्वांटिटी धीरे धीरे हमारे एटमॉस्फेयर में बढ़ रही है। बात करते हैं तीसरे पॉइंट के बारे में, ये तीसरे कोज के बारे में। तीसरा कोज है industrial processes. Many industrial activities releases green house gases include methane, nitrous oxide from process like cement production and chemical manufacturing. बहुत सारे केमिकल प्लांट्स होते हैं या फिर सीमेंट प्रोडक्शन जो होता है उसकी वजह से मीथेन और नाइट्रस ऑक्साइड गैस भी प्रोड्यूस होती है, ठीक है, जिससे हमारे एनवायरनमेंट पर बहुत ख़तरनाक इफेक्ट होता है, ठीक है। तो ये भी एक बहुत बड़ा कोज है क्लाइमेट चेंज का, ठीक है। अगला है हमारा point agriculture. Agricultural practices contribute to methane emission from livestock and rice paddies.
Nitrous oxide from fertilized soils. तो एग्रीकल्चर भी एक बहुत बड़ा कोज है क्लाइमेट चेंज का, जिसमें मीथेन गैस का एमिशन होता है। किस किस चीज़ की वजह से? लाइव स्टॉक की वजह से। लाइव स्टॉक का मतलब होता है एनिमल फार्म्स। तो जितने भी एनिमल फार्म्स होते हैं वहाँ पर काफ़ी सारे एनिमल्स को हम प्रोड्यूस करते हैं अपनी नीड के अकॉर्डिंग, जिससे ज़्यादा मीथेन गैस का एमिशन होता है। वही दूसरी ओर राइस पैडीज़ मतलब चावल को उगाने से भी हमारा मीथेन गैस एमिट होती है। वही दूसरी बात अगर मैं करूं, फर्टिलाइज्ड जो सॉइल होती है उससे नाइट्रस ऑक्साइड एमिट होती है। तो एग्रीकल्चर में आपने क्या पढ़ा? लाइव स्टॉक और राइस पैडीज से मीथेन गैस और फर्टिलाइज्ड सॉइल से नाइट्रस ऑक्साइड एमिट होती है। अगला पॉइंट है, अगला कॉज है वेस्ट मैनेजमेंट। तो जितना भी ऑर्गेनिक वेस्ट होता है उसको हम डिकम्पोज करने के लिए लैंड में फिल कर देते हैं, दबा देते हैं, जिससे मीथेन गैस प्रोड्यूस होती है। ठीक है, तो वेस्ट मैनेजमेंट भी अगर हमारा ठीक नहीं है तो ये भी एक बहुत बड़ा कोज हो सकता है क्लाइमेट चेंज का। आगे देखते हैं, these activities enhance the green house effect. In activity की वजह से ग्रीन हाउस इफेक्ट एनहांस होता है, trapping more heat in the earth atmosphere, earth के एटमॉस्फेयर में ज़्यादा हीट बन जाती है, and leading to global warming, जिसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग होने लगती है। ठीक है, और अलग-अलग तरह के क्लाइमेट इम्पैक्ट दिखने लग जाते हैं, जो कि कहीं-कहीं हरिकेन हो सकते हैं, जगह-जगह फ्लड आने लगती है, ठीक है, और जगह-जगह सूखा पड़ जाता है, ड्रोट हो जाता है। और इन्हीं कोज की वजह से एक सबसे बड़ा वर्ड सामने आता है हीट। तो जैसे कि आपने देखा होगा इन गर्मियों में भी काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर हाई चला गया था, जिसका सबसे बड़ा रीज़न ये सब है burning fossil fuels, deforestation, industrial process, agriculture और वेस्ट मैनेजमेंट। ठीक है, तो ये आपका टॉपिक हो गया कॉज ऑफ क्लाइमेट चेंज। चलिए अब अगले टॉपिक की ओर चलते हैं। अगला हमारा टॉपिक है ग्रीन एनर्जी। ठीक है, ये भी कम से कम तीन बार AKTU में क्वेश्चन आ चुका है। ठीक है, ग्रीन एनर्जी क्या होती है और इसके बेनिफिट्स क्या होते हैं। ठीक है, चलिए बात करते हैं ग्रीन एनर्जी के बारे में। Green energy refers to energy produced from renewable sources. Renewable sources जितनी भी होती है उनसे जो हमारी एनर्जी प्रोड्यूस होती है उसी को हम ग्रीन एनर्जी बोलते हैं। ग्रीन एनर्जी इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसका एनवायरमेंटल जो इम्पैक्ट होता है वो बहुत कम होता है। ठीक है, और इससे, अ, ग्रीन हाउस गैसेस भी प्रोड्यूस नहीं होती है या फिर ना के बराबर होती है, ठीक है। तो ये ग्रीन एनर्जी कौन कौन सी हो सकती है? सोलर एनर्जी हो सकती है, विंड एनर्जी हो सकती है, हाइड्रो पावर हो सकती है, जियोथर्मल या फिर बायोमास भी हो सकता है। तो एक आसान सी डेफिनेशन है जो कि आपकी याद भी हो गई होगी, ठीक है। तो क्योंकि ये ग्रीन एनर्जी है तो इसके बेनिफिट भी बहुत सारे होंगे, ठीक है। इससे तो इसके बेनिफिट देखते हैं। पहला बेनिफिट है रिड्यूस्ड एमिशन, इससे एमिशन कम होता है। सस्टेनेबिलिटी, तो ग्रीन हाउस का गैस का यूज़ करके, सॉरी ग्रीन एनर्जी का अगर हम यूज़ करते हैं तो वहाँ पर सस्टेनेबिलिटी बनी रहती है। तो अगला इसका बेनिफिट है एनर्जी इंडिपेंडेंस, मतलब अगर हम सोलर एनर्जी का यूज़ करते हैं तो हमें किसी और एनर्जी की ज़रूरत नहीं होगी, या फिर विंड एनर्जी का यूज़ करते हैं तो हमें किसी और एनर्जी की ज़रूरत नहीं होगी, इसलिए एनर्जी इंडिपेंडेंस होती है, ठीक है। अगला इसका बेनिफिट है इकोनॉमिक ग्रोथ, ठीक है, इससे इकोनॉमिक ग्रोथ होती है। हेल्थ बेनिफिट भी इसके काफ़ी सारे होते हैं, और लास्ट एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन भी इसका बेनिफिट बहुत बड़ा है। तो ये हो गए ग्रीन एनर्जी और इसके बेनिफिट। चलिए अब आगे चलते हैं। अगला एक क्वेश्चन है जो कि आपके AKTU में दो बार आ चुका है, ठीक है, इसको कवर करते हैं। Explain in detail about energy conservation and optimization of energy conservation, ठीक है। चलिए हम बात करते हैं एनर्जी कंजर्वेशन क्या है और इसके ऑप्टिमाइजेशन के बारे में बात करेंगे। Energy conservation involves reducing energy consumption. तो एनर्जी कंजर्वेशन का डायरेक्टली रिलेशन है एनर्जी कंजम्पशन से, ठीक है। तो एनर्जी को हमें बचाना चाहिए, इसकी इसीलिए हमें एनर्जी का कम यूज़ करना चाहिए अपनी नीड के अकॉर्डिंग सिर्फ। While energy optimization focuses on improving energy use to achieve the maximum benefit with minimal waste. और एनर्जी ऑप्टिमाइजेशन फोकस करता है कि कैसे हम एनर्जी का यूज़ करते हैं, ठीक है, जिससे हमें ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट हो और एनर्जी का मिनिमल वेस्ट हो, ठीक है। तो ये हो गया आपका ऑप्टिमाइजेशन ऑफ एनर्जी कंजर्वेशन। तो इसको डिटेल में पढ़ेंगे। तो पहले बात करते हैं एनर्जी कंजर्वेशन के बारे में, मतलब हम एनर्जी को कैसे बचा सकते हैं। तो पहला इसका पॉइंट है बिहेवियरल चेंजेस। तो इसकी बात करते हैं adopting habits like turning off lights, मतलब कुछ हमें ऐसी आदतें हैं वो एडोप्ट करनी पड़ेगी, जैसे कि टर्निंग ऑफ लाइट, लाइट को बंद करना पड़ेगा और अप्लायंसेस को भी हमें बंद रखना पड़ेगा जब वो यूज़ में नहीं है।
आगे देखते हैं using energy efficient setting on devices and minimising heating and cooling needs. तो जो भी हम डिवाइसेस यूज़ करते हैं उसको हमें एनर्जी एफिशिएंट सेटिंग पे लगा के रखना पड़ेगा, ठीक है, जिससे हमारी एनर्जी कम यूज़ में आएगी, ठीक है। और अगला पॉइंट है minimising heating and cooling needs. तो जितनी भी हमारी हीटिंग की नीड होती है विंटर में और कूलिंग की नीड होती है हमें आ, समर में, तो उसको हमें मिनिमाइज़ करना होगा, जिससे हम एनर्जी कंजर्वेशन कर सकते हैं। देखते हैं अगले पॉइंट को। सेकंड पॉइंट है एफिशिएंट अप्लायंसेस। हमें ऐसे अप्लायंसेस यूज़ करने होंगे या लाइटनिंग ऐसी यूज़ करनी होगी जिसमें हमारा एनर्जी एफिशिएंसी रेटिंग मेंशन हो, ठीक है। जैसे कि आपने देखा होगा एनर्जी स्टार रेटेड प्रोडक्ट्स आते हैं, वन स्टार से लेकर फाइव स्टार तक ये प्रोडक्ट आते हैं। तो हमें इस तरह के प्रोडक्ट यूज़ करने चाहिए, जितने ज़्यादा स्टार होंगे उतने ज़्यादा एनर्जी सेविंग प्रोडक्ट होंगे। बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में। अगला पॉइंट है बिल्डिंग इंसुलेशन। तो हमें अपनी जो बिल्डिंग है वो इस तरह से इंसुलेटेड रखनी पड़ेगी बाहर की हीट से या फिर बाहर की कूलिंग से, जिससे हमें हीटिंग और कूलिंग की ज़रूरत एनर्जी से ना लेनी पड़े या इलेक्ट्रिसिटी से ना लेनी पड़े। तो यहाँ पर हमें विंडो, इंसुलेटेड विंडो, डोर्स और वॉल्स भी यूज़ कर सकते हैं। अगला पॉइंट है स्मार्ट थर्मोस्टेट्स। तो हम यहाँ पर स्मार्ट थर्मोस्टेट यूज़ कर सकते हैं, इंस्टॉलिंग प्रोग्रामेबल थर्मोस्टेट यूज़ कर सकते हैं टू बेटर मैनेज हीटिंग और कूलिंग सिस्टम। हीटिंग और कूलिंग सिस्टम को मैनेज करने के लिए, अच्छे से मैनेज करने के लिए हम स्मार्ट थर्मोस्टेट यूज़ कर सकते हैं, जिससे हमारी इलेक्ट्रिसिटी बचेगी। और लास्ट है हमारा रिन्यूएबल एनर्जी, जो कि सबसे बड़ा पॉइंट है एनर्जी को बचाने का। तो इंटीग्रेटिंग रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस। तो हम क्या कर सकते हैं कि नॉन रिन्यूएबल की जगह हम रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि सोलर पैनल को यूज़ कर सकते हैं, जिससे हम नॉन रिन्यूएबल एनर्जी एनर्जी पर जो डिपेंडेंसी होती है वो हमारी कम हो जाएगी। तो हम इस तरीके से एनर्जी को सेव कर सकते हैं, बचा सकते हैं। तो यही होती है हमारी एनर्जी कंजर्वेशन। अगला पॉइंट हमारा ऑप्टिमाइजेशन ऑफ एनर्जी कंजर्वेशन। तो ऑप्टिमाइजेशन ऑफ एनर्जी में या एनर्जी ऑप्टिमाइजेशन में हम डिफरेंट टाइप की डिवाइसेस यूज़ करते हैं, जिससे हमारी जो इलेक्ट्रिसिटी है वो कम यूज़ में आती है, या इलेक्ट्रिसिटी या बिजली की जो खपत है उसको हम कम कर सकते हैं।
तो पहला इसका पॉइंट है एनर्जी ऑडिट्स। तो एनर्जी ऑडिट बेसिकली एक सर्वे होता है जिससे हम आइडेंटिफाई करते हैं कि कहाँ पर या किस एरिया में हमारी एनर्जी वेस्ट हो रही है और जिसे हम इम्प्रूव कर सकते हैं कुछ डिवाइसेस का यूज़ करके। तो इसी को बोलते हैं हम एनर्जी ऑडिट। अगला हमारा पॉइंट है डिमांड मैनेजमेंट। तो अगर मैं एक दिन की बात करूँ तो कुछ दिन में एक टाइम होता है जहाँ पर एनर्जी की डिमांड पीक होती है, ठीक है, पीक लेवल पर होती है, और कुछ समय ऐसा होता है कि वहाँ पर ऑफ पीक टाइम चलता है। तो कुछ स्ट्रेटजीज जी स्ट्रेटजीज को इम्प्लीमेंट करके हम पीक एनर्जी डिमांड को रिड्यूस कर सकते हैं, ठीक है, और उसे शिफ्ट कर सकते हैं ऑफ पीक टाइम पर। तो ये होता है डिमांड मैनेजमेंट, ठीक है। अगला पॉइंट है एनर्जी मैनेजमेंट सिस्टम, जिसे हम ईएमएस भी कहते हैं। इस सिस्टम में हम एडवांस्ड सिस्टम यूज़ करते हैं जिससे हम मॉनिटर या कंट्रोल कर सकते हैं एनर्जी यूज़ को, ठीक है, और एनर्जी कंजम्पशन के को ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं अक्रॉस ऑपरेशंस में। अगला पॉइंट हमारा प्रोसेस इम्प्रूवमेंट। कुछ इंडस्ट्रियल सेटिंग ऐसी होती है जिसमें हम मशीनरी को ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं और प्रोडक्शन प्रोसेस को भी हम ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं, जिससे हम वहाँ पर एनर्जी मोर एफिशिएंटली मतलब एनर्जी को हम बचा सकते हैं। लास्ट पॉइंट है हमारा मेंटेनेंस। अगर हम रेगुलर मेंटेनेंस करते हैं इक्विपमेंट की तो हमारा ऑपरेशन जो होता है वो एफिशिएंटली होगा और हम प्रिवेंट कर पाएंगे एनर्जी लॉसेस को, जिससे किसी भी कंपोनेंट में माल फंक्शन नहीं होगा और हम एनर्जी कंजर्वेशन कर सकते हैं इजीली। तो ये आपके हो गए ऑप्टिमाइजेशन ऑफ एनर्जी या एनर्जी ऑप्टिमाइजेशन, जिसमें मैंने कुछ पॉइंट बताए कि एनर्जी ऑडिट कर सकते हैं, सर्वे कर सकते हैं, डिमांड मैनेजमेंट मतलब पीक टाइम और ऑफ पीक टाइम को आ, हम डिमांड को वहाँ पर सप्लाई कर सकते हैं। एनर्जी मैनेजमेंट सिस्टम, यहाँ पर हम कुछ एडवांस सिस्टम या कंप्यूटर सिस्टम को यूज़ करते हैं जिससे हम एनर्जी के यूज़ को कंट्रोल और मॉनिटर कर सकते हैं, जिससे हमारी एफिशिएंसी यहाँ पर बढ़ जाती है। अगला पॉइंट मैंने बताया प्रोसेस इम्प्रूवमेंट। यहाँ पर कुछ इंडस्ट्रियल सेटिंग होती है जिससे हमें मशीनरी और प्रोडक्शन प्रोसेस को ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं, जी यहाँ जिससे हमारी यहाँ पर भी एनर्जी कंजर्वेशन हो जाता है। और लास्ट हमारा मेंटेनेंस। अगर हम रेगुलर मेंटेनेंस इक्विपमेंट का करते रहेंगे तो यहाँ पर हम कंपोनेंट के माल फंक्शन को बचा सकते हैं और हम एनर्जी लॉस होने से भी बचा सकते हैं, जिससे हमारी एनर्जी सेविंग तो होगी ही होगी, ठीक है। तो ये आपका हो गया एनर्जी ऑप्टिमाइजेशन और एनर्जी कंजर्वेशन वाला क्वेश्चन। ठीक है, चलिए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला टॉपिक हमारा एनर्जी ऑडिट्स। चलिए देखते हैं। Energy audits are systematic evaluation of energy use in buildings और facilities to identify opportunities for improving efficiency and reducing consumption. तो एनर्जी ऑडिट क्या है? एनर्जी ऑडिट एक सर्वे है या इवैल्यूएशन है एनर्जी यूज़ का, कि कितनी एनर्जी कहाँ का यूज़ हो रही है या फिर कोई एनर्जी का वेस्ट तो नहीं हो रहा है किसी बिल्डिंग में या किसी इंफ्रास्ट्रक्चर में। ठीक है, तो वहाँ पर हम आइडेंटिफाई करते हैं अपॉर्चुनिटी जिससे हम एनर्जी वेस्ट को बचा सकते हैं और एफिशिएंसी को इम्प्रूव कर सकते हैं। ठीक है, और जब हम एनर्जी वेस्ट को हम कम कर देंगे तो उससे हमारा कंजम्पशन जो एनर्जी का है वो भी कम हो जाएगा। तो यही होता है हमारा एनर्जी ऑडिट्स। चलिए अब आगे चलते हैं। The energy audits typically involve, तो इसमें एनर्जी ऑडिट्स में कुछ पॉइंट्स हैं जो इंक्लूड करने होते हैं। ठीक है, तो बात करते हैं उन्हीं की। तो सबसे पहला पॉइंट है data collection on energy use. तो हम जहाँ भी हमारी एनर्जी का यूज़ हो रहा है वहाँ पर हम जाएंगे, वहाँ पर डेटा कलेक्ट करेंगे, कितना वेस्ट हो रहा है तो उसको हम चेक करेंगे। ठीक है, अ, दूसरा पॉइंट है site inspection of potential area. तो ऐसे एरिया जहाँ पर हमारा एनर्जी का वेस्ट हो रहा है उस साइट को हम इंस्पेक्ट करेंगे। ठीक है, अगला है एनालाइज द कलेक्टेड डेटा. जितना भी हमारा डेटा आया है उसे एनालाइज करेंगे to determine where inefficiencies exist. तो कहाँ पर इनएफिशिएंसी एग्जिस्ट करती है या फिर कौन-कौन से ऐसे कंपोनेंट है जिसे हम ठीक कर सकते हैं फर्दर टेक्नोलॉजी का यूज़ करके। अगला पॉइंट है developing a list of actionable recommendations to improve energy efficiency. तो जहाँ जहाँ हमारा एनर्जी का, अ, वेस्ट होता है वहाँ पर हम रिकमेंडेशंस यूज़ करते हैं उनकी एक लिस्ट बनाने के लिए, जिस पर हम फर्दर एक्शन ले सके और जिससे हमारी एनर्जी एफिशिएंसी इम्प्रूव हो जाती है। अगला पॉइंट है कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस। तो एनर्जी ऑडिट होने से पहले हमारा वेस्ट सिस्टम चलता है और उसके बाद वो कन्वर्ट हो जाता है नो वेस्ट सिस्टम में। ठीक है, तो यहाँ पर हमारी कितनी कॉस्ट की बेनिफिट हुई है या, आ, हमारा फ़ायदा हुआ है उसी को हम बोलते हैं कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस। ये भी हम करते हैं। ठीक है, और लास्ट हमारा रिपोर्टिंग टू स्टेक होल्डर्स। तो ये सब करने के बाद पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ये सारे पॉइंट हम, अ, कवर करने के बाद हम स्टेक होल्डर या फिर गवर्नमेंट को ये सारे इन्फॉर्मेशन देते हैं, जिससे वो डिसीज़न ले पाते हैं कि क्या एनर्जी सेविंग मेजर्स को इम्प्लीमेंट करें। मतलब कौन सी टेक्निक्स लगाए या कौन सी डिवाइसेस का यूज़ करें जिससे हमारा जो एनर्जी का वेस्ट हो रहा है वो रुक जाए। ठीक है, तो ये आपके सारे पॉइंट हो गए एनर्जी ऑडिट के बारे में। ये आपका एनर्जी ऑडिट हो गया। अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ एनर्जी ऑडिट्स के बारे में। तो पहले जो टाइप है वो है वॉक थ्रू ऑडिट। बेसिकली इसके चार टाइप है, ठीक है, और धीरे धीरे वो लेवल के अकॉर्डिंग आगे बढ़ते हैं। तो पहला है walk through audit. It is a basic inspection. ये एक बेसिक इंस्पेक्शन होता है to identify obvious energy saving opportunities. तो इसमें हम सिर्फ डायरेक्टली इंस्पेक्शन करते हैं और बाकी इसमें टेक्नोलॉजिकल कोई भी एस्पेक्ट इंक्लूड नहीं होता है। ठीक है, अगला आपका टाइप है level one audit. This audit includes a more detailed review of energy use. तो यहाँ पर इस ऑडिट में हम डिटेल्ड रिव्यू लेते हैं एनर्जी यूज़ का, टिपिकली इन्वॉल्विंग डेटा कलेक्शन। ठीक है, यहाँ पर डेटा कलेक्शन हम इंक्लूड करते हैं ऑन एनर्जी कंजप्शन, हमारा कितनी एनर्जी कंजप्शन हुई है। ठीक है, यूटिलिटी बिल्स का रिव्यू हम चेक करते हैं। It provides a broad overview of potential saving and recommendations. बस हम ऊपर ऊपर से ही चेक करते हैं कि हमारी कितनी सेविंग हो सकती है ऑडिट करने के बाद। ठीक है, तो चलते हैं अगले टाइप के जो है level two audit. It is a more comprehensive audit. ये लेवल वन ऑडिट से ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव होता है। That involve detailed data collection. यहाँ पर डेटा कलेक्शन डिटेल्ड होता है, वहाँ पर डिटेल्ड नहीं था, एक तरह से रो डेटा कलेक्शन था। ठीक है, और यहाँ पर हम एनालिसिस को भी यूज़ करते हैं, डेटा कलेक्शन का एनालाइज भी करते हैं। ठीक है, और जितना भी हमारा बिल्डिंग में या इंफ्रास्ट्रक्चर में एनर्जी सिस्टम होता है उसका थोरो एग्जामिनेशन भी करते हैं। ठीक है, डिटेल्ड मेजरमेंट्स लेते हैं और हम लास्ट फाइनेंशियल एनालिसिस भी करते हैं कि हमारा पोटेंशियल एनर्जी सेविंग कितनी होने वाली है। ठीक है, बात करते हैं अगला पॉइंट जो कि है लेवल थ्री ऑडिट। ये ऑडिट जो है ये डेप्थ ऑडिट होता है, इससे डेप्थ ऑडिट कोई सा होता नहीं है। ठीक है, इसमें प्रोवाइडिंग डिटेल्ड इंजीनियरिंग एनालिसिस, यहाँ पर इंजीनियरिंग एनालिसिस होते हैं। ठीक है, बाकी में डेटा कलेक्शन और होता है या डिटेल्ड डेटा कलेक्शन हम चेक कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर क्या होता है डिटेल्ड इंजीनियरिंग एनालिसिस होता है। एंड कॉस्ट बेनिफिट भी बेनिफिट भी या कॉस्ट बेनिफिट सर्वे इवेल्यूशन हम चेक करते हैं। ठीक है, किसके लिए चेक करते हैं? स्पेसिफिक एनर्जी सेविंग प्रोजेक्ट के लिए।
It often include extensive data collection. यहाँ पर जो डेटा कलेक्शन होता है वो एक्सटेंसिव होता है, बहुत विस्तार रूप से होता है। और यहाँ पर हम फाइनेंशियल मॉडल्स बनाते हैं, ठीक है, जिससे हम जस्टिफाई कर सके कि हमारी एनर्जी एफिशिएंट मेजर्स में कितनी इन्वेस्टमेंट होने वाली है, ठीक है। तो ये हो गया आपका लेवल थ्री ऑडिट। तो ऑडिट कितने टाइप के हो गए? चार टाइप के हो गए। तो पहले टाइप क्या था? वॉक थ्रू ऑडिट, जिसमें हम सिर्फ नॉर्मल सर्वे करते हैं, ठीक है। लेवल वन ऑडिट में हम थोड़ा थोड़ा सा डेटा चेक करते हैं। लेवल टू में थोड़ा और डीप में जाते हैं और लेवल थ्री में डेप्थ में जाते हैं, जो डेप्थ में ऑडिट करते हैं। चलिए चलते हैं अगले टॉपिक की ओर। तो अगला टॉपिक हमारा एनर्जी स्टोरेज Systems. जैसा कि नाम से ही पता लग रहा होगा कि एनर्जी स्टोरेज सिस्टम एक ऐसा सिस्टम है या डिवाइस है जो एनर्जी को स्टोर करता है। बेसिकली ये एनर्जी की सप्लाई और डिमांड को बैलेंस में रखता है। जितनी भी रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस होती है उनको इंटीग्रेट करने के लिए और पावर ग्रिड जो कि हमारी इमरजेंसी के लिए रखी जाती है उसकी स्टेबिलिटी और रिलायबिलिटी को बढ़ाने के लिए यूज़ किया जाता है। तो हम कह सकते हैं कि एनर्जी स्टोरेज सिस्टम एक तरह की टेक्नोलॉजी है जिससे हम एनर्जी को स्टोर करते हैं और इस स्टोर की हुई एनर्जी को हम बाद में ऑपरेशंस को परफॉर्म करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं इसके टाइप्स के बारे में। तो पहला इसका टाइप है मैकेनिकल एनर्जी स्टोरेज, कि हम कोई भी मैकेनिकल एनर्जी को किस किस फॉर्म में और किस किस मेथड से स्टोर कर सकते हैं। तो पहला है इसमें पंप्ड हाइड्रो स्टोरेज, ठीक है। इसमें हम वाटर को पंप करके एक हाइट पर स्टोर कर लेते हैं जो हमारी पोटेंशियल एनर्जी की तरह वर्क करेगी। बाद में इस वाटर को रिलीज़ करके हम इस पोटेंशियल एनर्जी को काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट कर लेते हैं और इस काइनेटिक एनर्जी से टरबाइन को चला के हम मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर लेते हैं। फिर हम जनरेटर को टरबाइन से कनेक्ट करते हैं और जनरेटर क्या करता है, इस मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट कर देता है। तो एक टाइप का मैकेनिकल एनर्जी स्टोरेज है। अगला हमारा सिस्टम है फ्लाईव्हील एनर्जी स्टोरेज। फ्लाईव्हील एक तरह का हैवी मास व्हील होता है जिसमें हम काइनेटिक एनर्जी को स्टोर कर लेते हैं और जब हमें इस काइनेटिक एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है ये हमें रोटेशनल फॉर्म में काइनेटिक एनर्जी को ट्रांसफ़र कर देता है। बेसिकली फ्लाईव्हील एनर्जी स्टोरेज हमारे इंजन्स में और जनरेटर्स में यूज़ होता है।
चलते हैं अगले एनर्जी स्टोरेज की तरफ। अगला एनर्जी स्टोरेज हमारा इलेक्ट्रोकेमिकल एनर्जी स्टोरेज। बेसिकली इस एनर्जी स्टोरेज में हम बैटरीज का यूज़ करते हैं इलेक्ट्रिकल एनर्जी को स्टोरेज करने के लिए। तो ये बैटरीज कौन-कौन सी हो सकती है? लिथियम आयन बैटरी हो सकती है, लेड एसिड बैटरी हो सकती है या फ्लो बैटरी हो सकती है। लिथियम आयन बैटरीज की हाई डेंसिटी होती है, मतलब हाई एनर्जी डेंसिटी होती है। इसका मतलब ये बाकी बैटरी से ज़्यादा एनर्जी को स्टोर कर सकता है। इस बैटरी की एफिशिएंसी भी ज़्यादा होती है और इस बैटरी की, लिथियम आयन बैटरी की लाइफ भी काफ़ी ज़्यादा होती है। आजकल ये बैटरी इलेक्ट्रिक व्हीकल में इस्तेमाल की जाती है। दूसरी बैटरी होती है लेड एसिड बैटरी, ठीक है। ये एक ट्रेडिशनल बैटरी है जो कि ऑटोमोटिव में पावर एप्लीकेशंस को बैकअप देने के काम आती है। अगर इसकी कॉस्ट के बारे में बात करें तो ये लिथियम आयन बैटरी से इनएक्सपेंसिव होती है, सस्ती होती है, लेकिन ये एक लोअर एनर्जी डेंसिटी वाली बैटरी होती है। इसका मतलब कि इस बैटरी में हम आ, कम एनर्जी स्टोर कर सकते हैं और इसकी जो लाइफ साइकिल होती है वो भी लिथियम आयन बैटरी से कम ही होती है। अगली बैटरी होती है फ्लो बैटरीज, ठीक है। इसमें हम लिक्विड इलेक्ट्रोलाइट्स यूज़ करते हैं एनर्जी को स्टोर करने के लिए, ठीक है। ये सूटेबल होती है लार्ज स्केल एनर्जी स्टोरेज के लिए। तो ये हो गया इलेक्ट्रोकेमिकल एनर्जी स्टोरेज। चलते हैं अगले एनर्जी स्टोरेज की तरफ, जो है chemical energy storage. Chemical energy storage में हम दो एनर्जी स्टोरेज यूज़ करते हैं, एक होता है हाइड्रोजन स्टोरेज और दूसरा होता है synthetic natural gas storage. Hydro hydrogen storage में हम इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस से हाइड्रोजन को प्रोड्यूस करते हैं और बाद में हम इलेक्ट्रिसिटी को डायरेक्टली जनरेट कर सकते हैं। और ये प्रोसेस किस में होता है? ये प्रोसेस होता है फ्यूल सेल में, जिसको हम हाइड्रोजन फ्यूल सेल का भी नाम देते हैं। सिंथेटिक नेचुरल गैस में हम एक सिंथेटिक नेचुरल गैस बनाते हैं जो कि बनती है हमारी रिन्यूएबल एनर्जी से, या हम इसको फॉसिल फ्यूल से भी बना सकते हैं। बेसिकली ये जो गैस होती है वो कार्बन डाई कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का मिक्सचर होती है। इस गैस को हम नेचुरल गैस ग्रिड में इस्तेमाल करते हैं, जिसमें हम एनर्जी को स्टोरेज कर सकते हैं और इसको ट्रांसपोर्ट भी कर सकते हैं। अगला टाइप है आपका इलेक्ट्रिकल एनर्जी स्टोरेज। इसमें कैपेसिटर और सुपर कंडक्टर इस्तेमाल होते हैं, जिसमें हम एनर्जी को इलेक्ट्रिक फील्ड में स्टोर कर सकते हैं। इसकी पावर डेंसिटी जो होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, है ना। ये आसानी से चार्ज भी हो जाते हैं और जल्दी से डिस्चार्ज भी हो जाते हैं। लेकिन अगर मैं इनकी कैपेसिटी की बात करूं, एनर्जी कैपेसिटी की बात करूं, तो वो बहुत कम होती है अगर मैं बैटरी से कंपेयर करूं तो।
ये हो गया आपका इलेक्ट्रिकल एनर्जी स्टोरेज, जिसमें कैपेसिटर और सुपर कंडक्टर यूज़ किए जाते हैं। चलिए चलते हैं अगले टाइप की ओर। अगला टाइप है ग्रेविटेशनल एनर्जी स्टोरेज। इसमें हम ग्रेविटी बेस्ड सिस्टम का यूज़ करेंगे या ग्रेविटी का यूज़ करेंगे एनर्जी को स्टोर करने के लिए। इसमें हम एक ऑब्जेक्ट को लेते हैं और एक कुछ हाइट तक उसको हम लिफ्ट कर देते हैं, जिससे उस ऑब्जेक्ट की पोटेंशियल एनर्जी बढ़ जाती है। और जब भी हमें एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है तो हम उस ऑब्जेक्ट को या उस मास को नीचे कर देते हैं या नीचे ले आते हैं, जिससे हम किसी भी लिफ्ट को चला सकते हैं या जनरेटर को भी चला सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए। अगला हमारा एनर्जी स्टोरेज है थर्मल एनर्जी स्टोरेज। तो इसमें हम बात करेंगे सेंसिबल हीट स्टोरेज के बारे में और लेटेंट हीट स्टोरेज के बारे में। इसमें हम क्या करते हैं, वाटर को हीट देते हैं, जिससे वाटर हो जाता है गर्म और उसमें हो जाती है थर्मल एनर्जी स्टोर। लेकिन हम वाटर का फेस चेंज नहीं करते हैं और जब हमें वाटर से वो थर्मल एनर्जी चाहिए होती है तो हम उससे एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। ये सेंसिबल हीट स्टोरेज हमारा थर्मल पावर प्लांट में यूज़ होता है, ठीक है। अगली बात करते हैं लेटेंट हीट स्टोरेज के बारे में। ये सेंसिबल हीट स्टोरेज से बस थोड़ा सा अलग है। यहाँ पर हम क्या करते हैं, मटेरियल का फेस चेंज कर देते हैं और जब भी हमें एनर्जी की ज़रूरत होती है तो हम वापस से उसका फेस चेंज कर देते हैं या फिर रिवर्स फेस ट्रांजिशन कर देते हैं, जिसे हम या तो हम मेल्टिंग करेंगे या फ्रीजिंग करेंगे, जिससे हमें पुरानी वाली थर्मल एनर्जी जो हमने फेस चेंज में दी थी वो हमें मिल जाएगी, ठीक है। फेस चेंज में वैसे भी कौन सी हीट लगती है, लेटेंट हीट लगती है, तो हमें लेटेंट हीट वो मिल जाएगी। तो ये एनर्जी स्टोरेज सिस्टम हम उस एप्लीकेशन में यूज़ करते हैं जहाँ पर हमें स्टेबल टेम्परेचर स्टोरेज की ज़रूरत होती है। चलिए अब आगे चलते हैं अगले टॉपिक की ओर। अगला टॉपिक है हमारा एम्बॉडीड एनर्जी। <clears throat> चलिए इसको पढ़ते हैं। Embodied energy is the total amount of energy required to produce a product और मटेरियल। जब भी हम कोई प्रोडक्ट बनाते हैं तो उस प्रोडक्ट को बनाने के लिए हम आ, सबसे पहले हमें रॉ मटेरियल चाहिए होता है। तो रॉ मटेरियल को हम अर्थ से एक्सट्रैक्ट करते हैं और वहाँ से लेकर फाइनल फिनिशिंग तक जितनी भी हमारी एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है उसी को हम बोलते हैं एम्बॉडीड एनर्जी।
तो embodied energy considers all stages, कौन कौन सी, फ्रॉम रॉ मटेरियल एक्सट्रैक्शन से लेकर मैन्युफैक्चरिंग, ट्रांसपोर्टेशन, असेंबली, इंस्टॉलेशन और डिस्पोजल या रिसाइकलिंग भी इसमें इंक्लूड होता है। तो एम्बॉडीड एनर्जी से हमें ये पता लगता है कि मटेरियल का एनवायरनमेंट पर क्या इम्पैक्ट है और हमारा प्रोडक्ट कितना सस्टेनेबल है। ठीक है, तो ये हो गया आपका एम्बॉडीड एनर्जी। चलिए अब अगले टॉपिक की ओर चलते हैं। तो अगला टॉपिक हमारा एल डबल ई डी। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये हर दूसरे साल में एक बार इसका क्वेश्चन आ ही जाता है। ठीक है, तो बात करते हैं लीड एल डबल ई डी की। इसकी फुल फॉर्म होती है leadership in energy and environmental design. तो ये एक globally recognised green building certification system है, ठीक है, जो कि यूएस ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल ने डेवलप्ड किया था। ठीक है, तो इसकी शॉर्ट फॉर्म ये भी है U S G B C, United States Green Building Council. ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। It provides a framework for healthy. तो ये क्या करता है, एक फ्रेमवर्क हमें प्रोवाइड कराता है। और कैसा फ्रेमवर्क तैयार प्रोवाइड कराता है, तो ये हमें बताता है कि हमारी जो बिल्डिंग है या फिर हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो कितना हेल्दी है, हाईली एफिशिएंट है, कॉस्ट सेविंग कितनी हमारी ग्रीन बिल्डिंग कॉस्ट सेविंग है। <clears throat> अब बात करते हैं L double E D certification levels के बारे में। ये भी क्वेश्चन आ चुका है दो बार कि इसके सर्टिफिकेशन लेवल कितने होते हैं। ठीक है, तो आ, सारे सर्टिफिकेशन लेवल बताइए पॉइंट के अकॉर्डिंग। ठीक है, बिल्डिंग कैन अर्न, बिल्डिंग का मतलब कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर या फिर जो आप इंडस्ट्री बना रहे हैं उसके बारे में, उसे भी वो भी एक बिल्डिंग होती है। Building can earn points across several categories. ठीक है, तो जब भी हम कोई इंफ्रास्ट्रक्चर बनाते हैं तो उसको सर्टिफिकेट देने के लिए कि वो कितनी रिलायबल है या उसमें कितनी ग्रीन एनर्जी यूज़ हो रही है या उसका एनवायरमेंटल इम्पैक्ट कितना है, इन सब के पॉइंट्स दिए जाते हैं। तो उसके बेसिस पे यूएस ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल ने चार लेवल बनाए हुए हैं। तो पहला लेवल है सर्टिफाइड। अगर किसी के 40 से 49 पॉइंट होते हैं तो वो एक सर्टिफाइड लीड लेवल पर होगा। ठीक है, अगला है सिल्वर। सिल्वर में आ, वो कैटेगरी आती है आ, जिसके 50 टू 59 पॉइंट्स होते हैं। एक होता है गोल्ड, 60 टू 79 पॉइंट्स वाले गोल्ड कैटेगरी में आते हैं और 80 प्लस वाले प्लेटिनम कैटेगरी में आते हैं। तो हम कह सकते हैं कि लीड सर्टिफिकेशन जो होता है वो ग्रीन बिल्डिंग रेटिंग पर वर्क करता है, ठीक है ना। चलिए चलते हैं अगले टॉपिक की ओर। अब बात करते हैं क्वेश्चन के बारे में, जो कि AKTU में दो बार आ चुका है और सेम क्वेश्चन दो बार आ चुका है, ठीक है। तो क्वेश्चन है, summarise the global warming features and focus the impact of this phenomena on the disturbance to the sustainability of environment. तो सबसे पहले हमें ग्लोबल वार्मिंग के फीचर्स बताने हैं और दूसरा इसमें टॉपिक है कि एनवायरनमेंट की सस्टेनेबिलिटी पर इसका क्या इम्पैक्ट पड़ता है। चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। Global warming refers to the long term rise in the earth's average surface temperature due to human activities. मतलब जब अर्थ के सरफेस का एवरेज टेम्परेचर लगातार बढ़ता रहता है, ठीक है, उसे ही हम कहते हैं ग्लोबल वार्मिंग, ठीक है। तो नाम से जैसा पता लग रहा होगा, ग्लोबल मतलब अर्थ और वार्मिंग मतलब गर्म होना, ठीक है। और ये जो ग्लोबल वार्मिंग होती है वो किसकी वजह से होती है? वो होती है ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से, ठीक है। और ये ह्यूमन एक्टिविटीज़ कौन सी होती है, मैं कॉज ऑफ क्लाइमेट चेंज में ये सब कवर करा चुका हूँ। तो ह्यूमन एक्टिविटीज़ से हमारी ग्रीन हाउस गैसेस एमिट होती है। ये हो सकती है कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन हो सकती है और नाइट्रस ऑक्साइड भी हो सकती है, ठीक है। तो अब बात करेंगे इसके की फीचर्स के बारे में कि ग्लोबल वार्मिंग के क्या फीचर्स होते हैं, मतलब ग्लोबल वार्मिंग से होने वाले इफ़ेक्ट के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो ये क्या क्या हो सकता है? राइजिंग टेम्परेचर, अर्थ का टेम्परेचर राइज हो सकता है, मेल्टिंग आइस एंड स्नो, जो हमारे ग्लेशियर है वो मेल्ट हो सकते हैं, uh, जिसकी वजह से हमारा सी लेवल राइज हो सकता है। एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स हो सकते हैं, ठीक है, जैसे कि हरिकेन हो सकता है और फ्लड हो सकते हैं, बाढ़ आ सकती है, सूखा पड़ सकता है और भयानक वाले थंडर स्टॉर्म भी आ सकते हैं, ठीक है। क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग में carbon dioxide, carbon monoxide, methane, nitrous oxide और भी काफ़ी सारी पॉइजनल गैसें रिलीज़ होती है, जिससे हमारा ओशियन जो है वो एसिडिफाई हो जाता है, ठीक है ना, मतलब ओशियन की एसिडिटी बढ़ जाती है। वो भी एक ग्लोबल वार्मिंग से होने वाला इम्पैक्ट है, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं। <clears throat> अगला है टॉपिक, इसी का आंसर है सेकंड क्वेश्चन का, इम्पैक्ट ऑन एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी। तो ग्लोबल वार्मिंग से हमारे एनवायरनमेंट पर क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है, और क्या क्या चैलेंजेस आते हैं। जैसे कि पहला है इकोसिस्टम डिसरप्शन। तो इसमें हमारा जो इकोसिस्टम होता है वो ब्रेकडाउन हो जाता है।
मतलब जैसा हमारा नेचर ने इकोसिस्टम को बनाया है वैसा इकोसिस्टम नहीं चलता है, क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग से होने वाले जो इफ़ेक्ट है उससे हमारा इकोसिस्टम डिसऑर्गेनाइज हो जाता है। ठीक है, अगला इम्पैक्ट है एग्रीकल्चर चैलेंजेस। ग्लोबल वार्मिंग से जो हमारी क्रॉप्स होती है, फसलें होती है, वो कम पैदा होती है। ठीक है, और पानी की कमी होने की वजह से हमें इरिगेशन की भी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, अगला जिसका इम्पैक्ट है वाटर रिसोर्सेस। जैसे कि आपको पता है कि ग्लोबल वार्मिंग से जो हमारे ग्लेशियर होते हैं वो पिघलने लग जाते हैं, उसी की वजह से जो हमारा फ्रेश वाटर है, ठीक है, उसकी अवेलेबिलिटी कम हो जाती है और जगह जगह ड्रोट्स आने लग जाते हैं, मतलब सूखा पड़ने लग जाता है, जो कि बार बार होता है। ठीक है, अगला पॉइंट है फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ। तो इसमें है increased frequency of wild fires. Global warming से क्या होता है, हीट बढ़ जाती है अर्थ पर और जल्दी से जंगलों में आग लगने लग जाती है। और फेवरेबल क्लाइमेट कंडीशन ना होने की वजह से जो हमारे पेस्ट होते हैं वो भी धीरे धीरे मरने लग जाते हैं। ठीक है ना, उनका इकोसिस्टम भी ब्रेक हो जाता है। और आ, क्योंकि क्लाइमेट कंडीशन अच्छी नहीं है, जिसकी वजह से नई नई तरह की डिजीज़ पैदा हो जाती है और हमारे जो फॉरेस्ट है, मतलब जो जंगल है, वो धीरे धीरे अफेक्ट होने लग जाती है, ख़राब होने लग जाती है। अगला इसका इम्पैक्ट पड़ता है ह्यूमन हेल्थ पर। ठीक है, हीट की वजह से होने वाली इलनेस और डेथ भी हो जाती है। ठीक है, अगला पॉइंट है इकोनॉमिक इम्पैक्ट। ग्लोबल वार्मिंग से आ, क्योंकि ये सारे चैलेंजेस आ रहे हैं, इसी वजह से हमारी कॉस्ट ऑफ लिविंग भी बढ़ जाती है। ठीक है, तो ये हो गए आपका ये वाला क्वेश्चन, ये मैंने कवर करा दिया है, जिसमें मैंने ग्लोबल वार्मिंग के फीचर्स और इससे होने वाले इम्पैक्ट के बारे में बात करी है। चलिए चलते हैं अगले टॉपिक की ओर। अगला टॉपिक है न्यूक्लियर फ्यूल साइकिल। हम न्यूक्लियर फ्यूल साइकिल में न्यूक्लियर फ्यूल के एक्सट्रैक्शन से फाइनल वेस्ट डिस्पोजल तक सभी स्टेप्स को कवर करते हैं। तो न्यूक्लियर फ्यूल साइकिल को मैं इस ब्लॉक डायग्राम से समझाना चाहूँगा। तो सबसे पहले न्यूक्लियर फ्यूल को या यूरेनियम को हम माइन करते हैं या एक्सट्रैक्ट करते हैं अर्थ से, ठीक है, और उसकी मिलिंग करी जाती है, ठीक है। फिर उसको कन्वर्ट किया जाता है, या कन्वर्जन प्रोसेस होता है, फिर एनरिचमेंट प्रोसेस होता है, उसके बाद फ्यूल का फैब्रिकेशन होता है, फिर उसको न्यूक्लियर पावर प्लांट में भेज दिया जाता है, ठीक है। वहाँ पर न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन होती है और उसके बाद जो न्यूक्लियर फ्यूल बचता है उसको हम स्पेंट फ्यूल कहते हैं और उसे हम स्पेंट फ्यूल स्टोरेज में भेज देते हैं, ठीक है। वहाँ से हम चेक करते हैं कि इसमें कितना फाइनल वेस्ट डिस्पोजल है।
उसके बाद हम स्पेंट फ्यूल स्टोरेज में चेक करते हैं कितना स्पेंट फ्यूल हमारा रीप्रोसेसिंग हो सकता है, ठीक है। उसके बाद जितना हमारा रीप्रोसेसिंग हो सक, हो सकता है उसे हम इस स्टेज में भेज देते हैं, ठीक है। वापस से उसका कन्वर्जन, फिर एनरिचमेंट और ये साइकिल चलती रहती है। इसी साइकिल को हम बोलते हैं फ्यूल साइकिल या फिर न्यूक्लियर फ्यूल साइकिल। तो आपको थोड़ा सा डिटेल में मैं और बताना चाहूँगा कि जैसे माइनिंग प्रोसेस होता है तो जब माइनिंग होती है तो यूरेनियम और हमें मिलता है, ठीक है। मिलिंग प्रोसेस में इससे हम यूरेनियम ओर से हम यूरेनियम ऑक्साइड बना लेते हैं, ठीक है। कन्वर्जन प्रोसेस में यूरेनियम ऑक्साइड से हम यूरेनियम हेक्साफ्लोराइड बनाते हैं, ठीक है। एनरिचमेंट प्रोसेस में हम लो एनरिच्ड यूरेनियम बनाते हैं, ठीक है। और उसके बाद फ्यूल फैब्रिकेशन में यूरेनियम डाइऑक्साइड बन जाता है, जिसको हम as a nuclear fuel use करते हैं और न्यूक्लियर पावर ऑपरेशन में भेज देते हैं, ठीक है। वहाँ पर पावर जनरेशन होती है और उसके बाद हमें स्पेंट फ्यूल मिलता है। स्पेंट फ्यूल को हम रीप्रोसेसिंग के ज़रिए, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हो, कन्वर्जन प्रोसेस में वापस से भेज देते हैं, ठीक है। तो यहाँ अगर मैं बात करूँ स्पेंट फ्यूल कन्वर्जन प्रोसेस में, ठीक है, और यही से न्यूक्लियर पावर फ्यूल से आ, हमें और क्या मिलता है, हमें दूसरी चीज़ मिलती है फाइनल वेस्ट डिस्पोजल, ठीक है। तो ये आपकी हो गई nuclear fuel cycle. I hope कि आपके समझ में आई होगी। इजी है, कोई भारी नहीं है, लेकिन ये क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में बार बार आ जाता है। तो ठीक है, चलिए चलते हैं आगे और अब बात करते हैं इस यूनिट के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस और पीवाईक्यू के बारे में, ठीक है, कि मैंने कितना कवर करा है, नहीं कवर करा है, ये भी एक बार चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है explain the world energy scenario, ये मैं सबसे स्टार्टिंग में मैंने करा दिया है। उसके बाद review the energy scenario in India, ये भी मैं क्वेश्चन करा चुका हूँ। What is green energy and what are their benefits, ये भी मैंने करा दिया है। What is the cause of climate change, ये भी मैंने कवर करा दिया। What happens to waste of a nuclear power system, ठीक है, वेस्ट का क्या होता है, और इसके three levels of nuclear waste, ये भी मैं करा चुका हूँ, हाई लेवल, इंटरमीडिएट और लो लेवल, ठीक है। ये मैंने पर्टिकुलर क्वेश्चन ही कवर कराया है, summarise the global warming feature और इसके इम्पैक्ट के बारे में।
अगला क्वेश्चन है explain in detail about energy conservation. Energy conservation क्या होता है और इसके ऑप्टिमाइजेशन के बारे में, ये भी मैंने प्रॉपर क्वेश्चन कराया है, ठीक है। अगर देखते हैं what are the alternative to deal with energy crisis से बचने के लिए हम क्या कर सकते हैं, तो उसके अल्टरनेटिव्स बताइए, ठीक है। अल्टरनेटिव्स में आपकी जितनी भी रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस है आप उनके बारे में लिख सकते हैं इस क्वेश्चन में, ठीक है। अगला है describe in detail about concept of green building and green architecture. ये शायद टॉपिक रह गया है, चलो मैं इसके बाद मैं आपको कवर करा दूंगा, ठीक है। आ, अगला है explain about energy audit. Energy audit क्या होती है, इसके टाइप्स क्या होते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन मैंने कवर करा दिया है। Briefly explain the different types of energy storage system, ये भी मैं क्वेश्चन करा चुका हूँ। न्यूक्लियर फ्यूल साइकिल क्या होती है और इसके स्टेप्स, ये भी मैं आपको कवर करा चुका हूँ। How do you calculate the embodied energy of material, embodied energy of material क्या होती है, ठीक है। स्टार्टिंग से लेकर आखिरी तक, मतलब एक्सट्रैक्शन से लेकर डिस्पोजल तक जितनी भी आपकी इस प्रोडक्ट में एनर्जी यूज यूज़ में आती है उसे एम्बोडीड एनर्जी बोलते हैं। Why do you understood by L double E D, ये भी मैं करा दिया हूँ और इसके चारों लेवल रेटिंग के मैं आपको कवर करा चुका हूँ। तो अब बात रह गई आपकी ग्रीन बिल्डिंग और ग्रीन आर्किटेक्चर क्या होता है, ठीक है। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ ग्रीन बिल्डिंग ग्रीन आर्किटेक्चर क्या होता है। चलिए तो बात करेंगे ग्रीन बिल्डिंग के बारे में। Green building refers to structures design to be energy efficient. Green building एक स्ट्रक्चर को रेफर करता है, ये डिज़ाइन को रेफर करता है, या ये एक इंफ्रास्ट्रक्चर है जो कि एनर्जी एफिशिएंट होना चाहिए। उसकी रिसोर्सेज जो है वो एनर्जी कंजर्विंग होनी चाहिए, ठीक है। और ये स्ट्रक्चर या इंफ्रास्ट्रक्चर एनवायरमेंटल फ्रेंडली होना चाहिए, ठीक है। तो ग्रीन बिल्डिंग में वो सभी चीज़ें होनी चाहिए जो हमें फोकस करे ग्रीन एनर्जी की ओर, उससे कोई भी ग्रीन हाउस गैसेस एमिट ना हो, कार्बन एमिशन ना हो और कार्बन फुटप्रिंट बहुत अच्छा होना चाहिए। ये और किस किस पर फोकस करता है? ये फोकस करता है सस्टेनेबल मटेरियल्स पर, रिड्यूसिंग एनर्जी, एनर्जी रिडक्शन पर, वाटर कंजम्पशन पर और मिनिमाइजिंग वेस्ट पर। तो ग्रीन बिल्डिंग एक ग्रीन एनर्जी का इंफ्रास्ट्रक्चर है, हम ये कह सकते हैं, ठीक है। बात करते हैं अगला टॉपिक है green architecture. Basically green building और ग्रीन आर्किटेक्चर काफ़ी हद तक सेम रहता है, ठीक है, लेकिन इन दोनों में डिफरेंस होता है।
हम ये कह सकते हैं कि ग्रीन आर्किटेक्चर एक फिलोसॉफी है जिसके बेस पर हम ग्रीन बिल्डिंग को बिल्ड करते हैं। तो ग्रीन आर्किटेक्चर का एम होता है टू क्रिएट एनवायरमेंटली रिस्पॉन्सिबल ऐसी बिल्डिंग बनाना एंड रिसोर्स एफिशिएंट बिल्डिंग्स, ठीक है, by optimising energy use, energy का ऑप्टिमाइजेशन होना चाहिए, ठीक है, improving indoor air quality, indoor air quality को इम्प्रूव करने के लिए हम ग्रीन आर्किटेक्चर का यूज़ करते हैं, एंड इंटीग्रेटिंग इनोवेटिव टेक्नोलॉजी, सारी टेक्नोलॉजी को एक साथ लाके हम ग्रीन आर्किटेक्चर को पॉसिबल बना सकते हैं, ठीक है। तो ये आपके दो टॉपिक हो गए, ग्रीन बिल्डिंग और ग्रीन आर्किटेक्चर। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ कि ये एक फिलोसॉफी है, ठीक है, और ये एक प्रैक्टिकल है, ठीक है। तो ठीक है, आपका ये चैप्टर हो गया है, कंप्लीट हो गया है, और मैंने AKTU के सारे क्वेश्चन भी इसमें कवर करा दिए हैं, ठीक है। चलिए आप, अब शायद आपका एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम की अच्छे से तैयारी कीजिए, इन सभी पाँचों यूनिट को आप रिवाइज़ कीजिए, और अगर कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो आप कमेंट में बता सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई पॉसिबल हुआ तो मैं दे दूँगा। चलिए ध्यान रखिए, all the best for your exams. Okay, bye bye.